जय शिव संकरमित्रों मैं आप सभी का हरी स्पांडे आज आप मकर रासी वालों के लिए एक बहुत ही आवस्चक सुचना ले करके आया हुआ हूँ और ये आवस्चक सुचना है सुक्र के रासी परिवर्तन के संदर्भ में इस बार सुक्र का रासी परिवर्तन होने जा रहा है खास क्योंकि इस बार सुक्र अपनी नीच रासी करन्या में प्रवेस करने जा रहे हैं अब बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि नीच रासी में प्रवेस करने जा रहे हैं तो हो सकता है मामला उल्टा सीधा हो लेकिन कैसा ह वीडियो में आप बने रहेंगे तब वीडियो में आप सभी लोग बने रहें वीडियो सुरू करने से पहले एक आवस्तिक सुचना कि यह आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं अपनी कुंड़ी दिख्वाना चाहते हैं तो आप मेरे वाट्सप नमबर पर मैसेश करें मेरा वाट्सप नमबर है 8540096730 यह नमबर में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिद्दे दूंगा तो मित्रों चलिए वीडियो की करते हैं स और अब यह भोग विलासिता को प्रेजेंट करते हैं भोग विलासिता आकरशन समोहन ओंगीत संगीत कला यह सब जितने भी चीजे हैं धन्न वैभाव सुक्त संपद्दय ये सब सुक्र के ही परयावाची सब्द हैं जिनकी भी कुंडली में सुक्र मजबूत होता है वो ब्यक्ति ऐस्वर साली होते हैं सभी भोगों को प्राप्त करते हैं सभी सुक्षुविधा और लगजरियस जो लगजरियस लाइफ होती है न जैसे बड़े बड़े फिल्म देचीज़े हो तो ये सब क्या होता है जो कर के कारन होता है सुक्र जिसकी कुंडली में मजबूत होता है उस व्यक्ति का आभामंडल इतना पॉजिटीव होता है की दर्थता उसके आजपास भी नहीं फटक सकती जिसका positive होता है उसे अगर आगर वो पुरुस है तो उसे स्थिक्र मिलता है और फक्रुत सब्सक्राइब क्योंकि सुख्र पुरुषों के लिए अगर आगर तो सुख्र का इतना सारा महत्व है और वहीं अगर सुक्र कुंडली में खराब हो तो ऐसा व्यक्ति संस्कार हीन होता है उसे अपने ग्रिहस्त जीवन का सुख नहीं मिल पाता है और जीवन में सुख सुविधा के साधनों की जो कमी होती है वो हमेसा उसे खलती रहती है उसे अपने वीप्रीत लेंगी आभा दबी होती है उसका सुंदर्ता दबी होती है वहीं जिसका अच्छा हो हुए उसकी सुंदर्ता महत्व है अब यह जो सुक्र है यह तीन नवंबर दो हजार तेईस को अपनी नीच रासी कन्या में प्रवेश करने जा रहे हैं जहां पर की वह तीस नवंबर दो हजार तेईस तक रहेंगे अब जैसे ही यह कन्या रासी में प्रवेश करेंगे इनकी केतू के साथ यूती हो जाएगी और राहू के साथ द्रिष्टी संबंद हो जाएगा तो पहले हम यह जानेंगे कि यह द्रिष्टी संबंद और यूती का क्या प्रभाव है देखे मित सुक्र और केतु यूती को अच्छा नहीं माना जाता है अगर ये गलत वहाओ में बन गया किसी मारक भाओ में या किसी नीच भाव में बन गया तो बहुत ही जादा तो मतलब तकलीफ में देता है परसानिया देता है और कारियों में असफलताएं देता है और वासनाओं को वासनाओं में वृद्धी करता है और मन को भटकाता है लेकिन यहाँ पर अच्छी बात यह है कि केवल सुक्र केतु की यूती होती तो यह परिडाम होते लेकिन राहू की दृष्टी अपने मित्र केतु पर पड़ रही है उपर से सुक्र पर भी यानि की सुक्र भी क्या है दैते गुरू है तो सुक्र पर भी राहू की दृष्टी अच्छी मानी जाती है तो यहां दृष्टी संबंद के कारण से परिवर्वों में मतलब भिन्नता आ जाएगी परिवर्व अलग-अलग हो जाएंगे तो चली अब जानते हैं कि आप मकर रासी वालों को क्या-क्या मिलने जा रहा है इस सुक्र रासी परिवर्वर्तन से तो मित्रो देत गुरु सुक्र तीन नवंबर को आपकी रासी से नवं भाव याने भागे भाव में प्रवेश करने जा रहे हैं जो की अत्यन्त ही सुभ है अत्यन्त ही सुभ है आप सुख सुविधा और लगजरी के सामान खरीदेंगे लगजरीय सामान खरीदेंगे आपके स और स्वास्त भी काफी बैतर आपको दिखाई देगा आपका स्वास्त आपको परसान नहीं करेगा बिजनस और नौकरी पेसा दोनों तरह के लोगों के में घर में मांगलिक और धार्मिक कारे हो सकते हैं इस गोचर में यह गोचर आपके लिए किसी वर्दान से कम नहीं हैं जीवन साथी के कारण आपके भाग्य में वृद्धी होगी जिससे कि आपके कारेओं में आ रही जो रुकावटे हैं वो रुकावटे समाप्त होने लगेंगी परिवार और मित्रों से सहयोग मिलेगा जो कि अब तक आपको नहीं मिल रहा था वो आप देखेंगे कि धीरे धीरे परिवार के लोग आपके विचारों से सहमत होने लगे हैं और आपके हां में हां मिलाने लगे हैं और वहीं आपके मित्र जो आपसे कटे कटे रहते थे दूर दूर रहते थे वे अब आपके साथ आपका सहयोग देने के लिए आपके साथ खड़े हो जाएंगे और आपका सहयोग देना सुरू कर देंगे विदेश की यात्रा संभव है इस गोचरकाल में और इतना ही नहीं एक बात ये भी बतला दूँ कि विदेश की यात्रा ज्यादा संभव है और विदेश की यात्रा के साथ साथ आप अपने देश में भी कोई भी यात्रा अगर करते हैं तो वो यात्रा आपके लिए सफलता द पूरा होगा आपके सुखों में व्रिद्धी होगी यानि कि मानसिक सुख सारेरिक सुख सामाजिक सुख परिवारिक सुख सुख कई प्रकार के होते हैं तो आपके सुखों में व्रिद्धी होगी आपके कष्ट दूर होंगे जिन भाती-भाती प्रकार के कष्टों से आप प सुखद अनुभूती होना सुरू हो गई होगी आप लोग कमेंड बॉक्स में जरूर बताईएगा राहु के तु अब अपनी बुरी स्थिती से बाहर निकल चुके हैं और एक सुखद स्थिती में आ चुके हैं तो उपर से सुक्रका एक गोचर काफी सांदार सहोग सहोग दे सिख्षा के छेत्र में भी काफी उन्नती होगी अगर आप मकर रासी के विद्यार्थी हैं तो मित्रों यह रहा सुक्रका रासी परिवर्तन जो कि आपके लिए अत्यनते ही सुखद है आप इसका अनंद लीजिए और आगे बढ़िए ठीक है अब धीरे धीरे दुखों की न नंबर पर मेसेज करें मेरा वाट्सअप नंबर है 854 0096730 यह नंबर में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा तुमित्रों मैं चलता हूं आप सभी अपना ख्याल रखिए जैसियो संकर